हेलो ऑल ऑफ यू, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग स्वस्थ होंगे। तो देखो यार, आपका जो Airforce Agniveer का पहला बैच है वो दिसंबर में जा रहा है, तो टाइम बहुत ही नज़दीक है। और navy Agniveer का भी पहला बैच नवंबर के अराउंड जा रहा है, ठीक है। तो जो पहला बैच जाने का टाइम बहुत ही नज़दीक है अब। तो देखो ज़रूरी यहाँ पर यह कि काफ़ी लोग को जैसे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो जैसे Airforce का जी डी एस बार होता है ना, तो वहाँ पर भी आपसे Agniveer के रिगार्डिंग काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो इसीलिए आज जो सैलरी वीडियो ना, ये एक तरीके से केवल इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, केवल नॉलेज पर्पज़ के लिए है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कोई सैलरी ले जा रहा है। डिफेंस कोई भी ज्वाइन करता है ना, तो यार देखो वो ज्वाइन करता है कहीं कहीं वर्दी के लिए, और खासकर Agniveer तो यार अब कोई भी सवाल ही नहीं उठता है कि कोई सैलरी के लिए ज्वाइन कर रहा हो, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है कि सेवेंटी फाइव परसेंट लोग यार चार साल के बाद वहाँ से घर भेज दिए जाएंगे। तो सिंपल सी बात यार, जो भी अभी Agniveer ज्वाइन कर रहा है, कहीं ना कहीं उसके अंदर देश सेवा का जुनून होगा, कहीं ना कहीं उसे वर्दी की प्रेम होगी, तभी जा रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो गलत मतलब मत निकालना, ये जो वीडियो है सिर्फ इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और नॉलेज पर्पस के लिए है, ठीक है। देखो जीडी में इस बार क्या होता है ना कि आपसे Agniveer के रिगार्डिंग काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो जो लोग भी यार तैयारी कर रहे हो अभी Agniveer Airforce की, ठीक है, वो थोड़ा प्रिपेयर रहने चीज़ों के लिए कि मतलब Agniveer के बारे में आपको एटलीस्ट सब कुछ पता होना चाहिए। सैलरी की हम बात करेंगे इस वीडियो में कि कितनी सैलरी आपकी एग्जैक्ट बनती है, क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हैं यार। देखो इक्कीस हज़ार रुपये पहले साल मिलेगी, सबको पता है मोटा मोटा फिगर, लेकिन काफ़ी लोग डाउट्स में ये रहते हैं कि यार हमें allowance कौन कौन सा मिलेगा, डीए हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे तरह तरह के आपके डाउट है। तो हम देखो इसमें कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे, क्या कुछ रहता है आपकी सैलरी का, और आपकी इन हैंड सैलरी हर महीने कितना मिलेगी, कितना आप कटेगा, और जब आप चार साल बाद निकलो तो आपको कितना मिलने वाला, ठीक है। सब कुछ बातें करेंगे डिटेल में। खासकर allowance की बात तो यार हम बहुत ही अच्छे से करेंगे कि कौन कौन सा आपको allowance मिलेगा और कौन कौन सा allowance आपको अब नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर देखो हम बात करें पहले सॉरी अगर देखो हम बात करें पहले सैलरी की, जो मोटा मोटा आपका फिगर होता है ये देखो सबको पता है, ठीक है। पहले साल सैलरी आपकी तीस हज़ार रुपये रहेगी, जिसमें से आपको इक्कीस हज़ार मिलेगा और नौ हज़ार आपका कट जाएगा और नौ हज़ार गवर्नमेंट आपको अपनी तरफ से देगी, ठीक है। सेम ऐसे आपकी सैलरी सेकेंड ईयर में रहेगी तैंतीस हज़ार रुपये, जिसमें आपका तेईस हज़ार सौ रुपये आपको मिल जाएगा और नौ हज़ार नौ सौ आप कट जाएगा और इतना आप गवर्नमेंट देगी, ठीक है। ऐसे ही आपकी सैलरी थर्ड ईयर रहेगी छत्तीस हज़ार पाँच सौ, जिसमें से आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचास मिल जाएगा और दस हज़ार नौ सौ पचास आपका कट जाएगा और सेम सेम फिगर आपको गवर्नमेंट दे देगी, ठीक है। और फोर्थ ईयर में सैलरी आपकी सबसे ज़्यादा रहेगी, पीक पर रहेगी चालीस हज़ार रुपये और अट्ठाईस हज़ार जिसमें से आपको मिल जाएगा, बारह हज़ार आप कट जाएगा और बारह हज़ार गवर्नमेंट आपको दे देगी, ठीक है। तो ये दोनों देखो यार इकट्ठा होते होते चार साल में आपका ten point zero four lakh हो जाएगा, ठीक है। Five point five point zero two lakh आप इकट्ठा कर लोगे, five point zero two lakh government आपके लिए इकट्ठा कर देगी, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा टेन पॉइंट ज़ीरो फोर लाख, जिससे आप मान लो जब चार साल बाद वहाँ से आओगे तो अपना कोई स्टार्टअप करना है या कोई आपको कुछ काम शुरू करना है तो आप इसलिए कर सको, ठीक है यार। तो ये देखो आपका फिगर मोटा मोटा जो सबको पता है। अब देखो सबसे अच्छी बात है कि जो आपकी टेन पॉइंट, ठीक है, टेन पॉइंट ज़ीरो फोर लाख मिलेगा ना, इस पर कोई भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। इस पर कोई भी आपका इनकम टैक्स नहीं लगने वाला है। पीएफ काफ़ी लोग परेशान है तो पीएफ यार नहीं कटेगा आपको, जो कटना है आपका सिर्फ इतना कटेगा, ठीक है। ये सिर्फ आपको इतना कटेगा बस, बाकी पीएफ अगर आपका नहीं कटेगा।
तो इतना आपका देखो पैसा इकट्ठा हो जाएगा ten point zero four lakh. अब देखो जब आपकी स्कीम लॉन्च हुई थी तब बातें हो रही थी कि आपको अलेवन पॉइंट समथिंग लाख मिलेंगे रिटायर होने के बाद। तो देखो ये जो आपका ten point zero four lakh रुपए, इस पर आपका इनकम टैक्स लगना नहीं है, लेकिन चार साल में आपको इस पर इंटरेस्ट भी शायद थोड़ा बहुत मिलेगा। जैसे आप जनरली किसी बैंक में अगर आप अपना जमा करोगे पैसा ना, तो वहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो मेरे हिसाब से जो भी एस बी आई का रेट होगा वैसे आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा। तो ये देखो यहाँ पर बोला भी गया है कि amount absolute amount excluding interest, ठीक है। तो जहाँ तक उम्मीद है यार इस पर आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा और मुझे लगता है कि चार साल में आपका एक डेढ़ लाख रुपये आपका इंटरेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अराउंड आपका अलेवन पॉइंट समथिंग लाख आपका मतलब सैलरी, मतलब सैलरी नहीं, आपका एक तरीके से सेवानिधि पैकेज बन जाएगा, ठीक है। तो अलेवन पॉइंट समथिंग लाख आपका सेवानिधि पैकेज बन जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये देखो रहा है मोटा मोटा फिगर जो सबको पता है, जिसके बारे में मुझे लगता नहीं कि बताने की ज़रूरत होगी। लेकिन सबसे डाउट आप बड़ा आता है कि allowance में कौन कौन सा मिलेगा, ठीक है। सबसे अधिक डाउट आता है कि हमें allowance कौन कौन सा मिलेगा। काफ़ी लोग परेशान डीए के रिगार्डिंग कि डीए मिलेगा या नहीं मिलेगा, एमएसपी मिलेगा या नहीं मिलेगा। और देखो एक्स ग्रुप पे, जिसे मतलब हम टेक्निकल टेक्निकल ब्रांच पे कहते हैं, लाइक Airforce में आपका एक्स ग्रुप होता है, नेवी में आपका डबल ए होता है और आर्मी में भी आपका कई सारे टेक्निकल ब्रांच होते हैं, ठीक है। ये देखो वीडियो सभी के लिए Airforce Navy Army, क्योंकि जो सैलरी है ना सभी की बराबर है, ठीक है। ये जो आपका चार्ट है ना ये सभी के लिए, कोई Airforce या navy Army के लिए स्पेशल नहीं है, ये तीनों के लिए अब, क्योंकि जो सैलरी है ना तीनों की अब लगभग बराबर ही बनेगी। थोड़ा बहुत अंतर आएगा, मैं आपको आगे क्लियर कर दूँगा मतलब अंतर आपको कहाँ पर आएगा, कहाँ पे सैलरी आपकी एक दो हज़ार रुपये ज़्यादा कम हो जाएगी, ठीक है। देखो अगर सबसे पहले हम बात करें डीए की, कि क्या जो Agniveer हैं Airforce Navy Army के, उन्हें डीए मिलने वाला है, तो यार कोई भी आपको डीए नहीं मिलेगा, चाहे आप Airforce में जाओ, चाहे आप जाओ नेवी में, चाहे आप जाओ आर्मी में, ठीक है। कोई भी आपको एमएसपी यानी कि मिलिट्री सर्विस पे नहीं मिलेगा और कोई भी आपको टेक्निकल ब्रांच पे नहीं मिलेगा, ठीक है। डीए लगभग अब शायद फोर परसेंट बढ़ने के बाद शायद थर्टी एट परसेंट हो गया है सेंट्रल एम्प्लॉय का, तो ये आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। एमएसपी जो कि अराउंड शायद बावन सौ रुपये थी मिलिट्री पर्सन के लिए, तो ये नहीं मिलेगा आपको। और टेक्निकल ब्रांच पे जो कि अराउंड शायद बासठ सौ रुपये थी, मुझे यहाँ तक याद है, ठीक है। तो ये तीनों देखो आपको नहीं मिलेगा allowance, जो कि मेन मेन allowance थे, ठीक है। जो देखो यार सैलरी होती है ना एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की, सबसे अधिक फ़र्क आपके ये तीनों allowance मारते हैं, ठीक। फिलहाल देखो एमएसपी और जो ये टेक्निकल ब्रांच पे होता है, ये देखो आपका अदर में नहीं मिलता है, जो भी डिफेंस के अलावा जो भी आपकी गवर्नमेंट एजेंसीज होती है, ठीक है। लेकिन जो डीए होता है ना, ये बहुत ही बड़ा आपका फ़र्क डालता है, ठीक है। ये बेसिक पे मिलता है। तो ये तीनों allowance आपको नहीं मिलेंगे एक Agniveer को, तो ये डाउट आपका क्लियर होना चाहिए। देखो अब सवाल बनता है कि ये तो नहीं मिलने वाला, तो हमें कौन सा allowance मिलेगा Agniveer को। तो देखो अगर हम बात करें Agniveer के allowance की, तो आपको रिस्क एंड हार्डशिप allowance मिलेगा, आपको राशन allowance मिलेगा, आपको ड्रेस allowance मिलेगा और आपको ट्रेवल allowance मिलेगा, ठीक है। लेकिन आप सभी को पता है यार कि जो रिस्क allowance है, राशन allowance है, ड्रेस है और ट्रेवल है, ये कहीं ना कहीं बहुत ही कम होते हैं। खासकर अगर हम बात करें Airforce की, तो Airforce में यार तो ये बहुत ही कम होते हैं।
नेवी में थोड़ा ज़्यादा होता है रिस्क और हार्डशिप हार्डशिप allowance, और आर्मी में थोड़ा इससे ज़्यादा होता है। अब वो बात अलग यार कि जैसे आप चाइना के पास पोस्टिंग आपकी Airforce में हो गई तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा थोड़ा सा मतलब ज़्यादा मिल जाएगा रिस्क एंड हार्डशिप allowance, ठीक है। तो वो देखो डिपेंड करता है ये एरिया पर कि आपकी पोस्टिंग किस एरिया में है, तो रिस्क allowance आपका वही डिपेंड करता है। लेकिन मोटा मोटा बात करें तो ये जो सारे allowance होते हैं ना, सारे मिलाकर अगर आपकी पोस्टिंग एक ठीक जगह पर होती है, मान लो आपकी पोस्टिंग आप Airforce में हो और पोस्टिंग आपकी मान लो प्रयागराज में हो गई है, तो मुश्किल से आपका टोटल सब मिलाकर एक दो हज़ार रुपये पड़ेगा बस केवल, ठीक है, इतना पड़ता है बस केवल, क्योंकि ड्रेस allowance, राशन allowance और रिस्क हार्डशिप, ट्रेवल, ये सब बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। मेन मेन आपका डीए होता है, एमएसपी होता है, तो वो देखो आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो अब सवाल आता है कि सैलरी हमारी एग्जैक्ट कितनी बनेगी इन हैंड। तो अगर देखो हम सैलरी की बात करें ना, तो अगर आप Airforce ज्वाइन ज्वाइन कर रहे हो तो जो Airforce Agniveer होते हैं उनकी सैलरी आपको पता है इक्कीस हज़ार तो आपकी सैलरी इन हैंड बनी जाएगी। इसके अलावा आपका एक दो हज़ार रुपये आपका एक्स्ट्रा जो आपका allowance वो आपको बना देगा, ठीक है। मैं देखो जनरली नॉर्मल पोस्टिंग की बात कर रहा हूँ। अब वो बात अलग है यार कि किसी की पोस्टिंग लद्दाख में हो गई है, बिल्कुल चाइना के पास में, तो वो देखो अलग बातें हैं, वहाँ पर देखो आपको एक्स्ट्रा allowance मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखो एक मोटा मोटा फिगर है कि इतनी सैलरी आपको लगभग मिलने वाली है एक Agniveer जो Airforce का है। नेवी की बात करें तो थोड़ा सा ज़्यादा इसका होता है हार्डशिप और रिस्क allowance, तो इसकी लगभग आपका इक्कीस हज़ार प्लस आपका दो हज़ार से ज़्यादा आपका बन जाएगा रिस्क, ये चारों allowance, ठीक है। अगर हम बात करें आर्मी की तो ये आपको पता ही है आपका इतना आपका बेसिक पे होता ही है। इसके अलावा आपका दो तीन हज़ार रुपये आपका एक्स्ट्रा allowance बन जाएगा, ये जो आपको तीनों allowance हैं, ठीक है, ये आपके allowance मिला के इतना आपका बना देंगे, ठीक है। तो ये जो आपका मैंने लिखा है आगे टू के, टू थ्री के और वन टू के, यानी कि एक दो हज़ार रुपये, ये आपके ही चारों allowance के हैं, ठीक है। तो ये जो आपके चारों allowance हैं ये मिला के आपके लिए लगभग इतनी सैलरी बना देंगे। तो आप इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको पता रहे एग्जैक्ट क्या कुछ चल रहा है, क्या कुछ रहने वाला है, ठीक है। बाकी जो मोटे मोटे आपके allowance तो ये आपको नहीं मिलने वाले हैं, तो कोई आपसे पूछे आप उसको बता सकते हो कि हाँ डीए नहीं मिलता है अब Agniveer में, सिर्फ आपकी ये चार allowance हैं। इसके अलावा अलग से मान लो कोई सिचुएशन अलग से आती है तो वो आप आपको देखो अलग से मिलेगा, उसकी बात ना नोटिफिकेशन में की गई है, ना गवर्नमेंट ने की है और ना भी हम कर सकते हैं, ठीक। वो देखो डिपेंड सिचुएशन में आपकी कैसे रहेगी सिचुएशन, ठीक है। तो ये देखो आपका मोटा मोटा फिगर सैलरी का कि इतनी कुछ सैलरी रहती है Agniveer की, ठीक है। तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके अलावा मैंने मेडिकल का जो Pdf है Airforce को वो टेलीग्राम पे डाल दिया है, तो जिसको देखना कि मेडिकल कैसे, मेडिकल में कौन कौन से टेस्ट होते हैं तो जाके देख सकते हैं टेलीग्राम पे, ठीक है। और कोई डाउट तो आप comment कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत।